अस्सलाम वालेकुम, आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम 11 to 15 spoken English sentence structure सीखेंगे। देखें किस तरह के सेंटेंसेस हैं। मैं स्कूल जाता तो हूँ, तुम हर वक्त खेलते रहते हो, वो बिरयानी बना लेती है, वो सिगरेट पीता ही रहता है, वो सच बोलने वाली है। तो इस तरह के सेंटेंसेस को किस तरह से बनाएंगे, क्या सेंटेंस स्ट्रक्चर यूज़ होंगे, तो इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं। और ये सेंटेंसेस हमारी spoken English sentence structure PDF book से लिए गए हैं, जो कि अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। सो लेट्स बिगिन। सो इस वीडियो का फर्स्ट जो हमारा स्ट्रक्चर है और इस सीरीज़ का एलेवेंथ, मैंने टेन स्ट्रक्चर पहले बना चुकी हूँ, उस पर ये है हमारी 11 टू 15 उसी बुक से लिए गए हैं। जो फर्स्ट स्ट्रक्चर है हमारा, उसके अंदर जो हम इस तरह के सेंटेंस जैसे कि मैं स्कूल जाता तो हूँ, ये एक सेंटेंस होता है मैं स्कूल जाता हूँ, ये एक सिंपल सेंटेंस होता है प्रेजेंट इंडेफिनिट का। लेकिन जब यहाँ पर हम थोड़ा सा जोर दे रहे हैं, अपनी बात को एम्फेसाइज कर रहे हैं, तो इसको किस तरह से बनाएंगे, इस सेंटेंस को हम इस स्ट्रक्चर की मदद से बनाएंगे। पहले आएगा सब्जेक्ट, फिर यहाँ पर आएगा Do/Does. Do/Does हमारा सब्जेक्ट के हिसाब से आएगा। अगर सब्जेक्ट में आई, वी, यू, दे और कोई प्लूरल नेम होंगे तो फिर डू आएगा, और अगर ही, she, it और कोई यानी सिंगुलर नेम होगा तो उसके साथ आएगा डज, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, ठीक है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक। So let's see with the help of sentences. First sentence is मैं स्कूल जाता तो हूँ। मैं स्कूल जाता हूँ, ये इतना आसान सा बनता है कि आई गो टू स्कूल, ठीक है। बस यहाँ पर हमने डू का इजाफा कर देना है, बोला I do go to school, मैं स्कूल जाता तो हूँ। तो यहाँ पे एक एम्फेसाइज की फीलिंग आ गई, एक जोर देने की फीलिंग आ गई, ठीक है। I do go to school. Next sentence is वो तुम्हारे साथ खेलता तो है, वो तुम्हारे साथ खेलता तो है, तो सेंटेंस बनेगा he does play with you. He क्योंकि थर्ड पर्सन सिंगुलर था इसलिए उसके साथ डज लगा, he does play with you, ठीक है। और जो उसके बाद जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी उसमें कोई चेंजेस नहीं होंगे क्योंकि वो डू में हो चुके। नेक्स्ट सेंटेंस इज अली यहाँ आता तो है। अली भी क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर ही है, तो Ali does come here, Ali does come here. Next sentence वो नमाज़ पढ़ते तो हैं, वो नमाज़ पढ़ते तो हैं। अब यहाँ पे वो जो हैं थर्ड पर्सन तो हैं लेकिन यह क्या है, प्लूरल है, तो इसलिए इनके साथ डू आएगा। तो हम बोलेंगे they do perform prayer, they do perform prayer, ठीक है। सो आई होप आपको ये स्ट्रक्चर समझ में आया होगा। So this sentence is for you. हम पढ़ते तो हैं, हम पढ़ते तो हैं, इस सेंटेंस को बनाकर ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। सो हम नेक्स्ट स्ट्रक्चर की तरफ बढ़ते हैं जो कि है जिसके अंदर हम इस तरह के सेंटेंसेस बनाएंगे। तुम हर वक्त खेलते रहते हो, यानी हर वक्त कोई काम करते रहना। इस तरह के सेंटेंसेस को बनाने के लिए क्या सेंटेंस स्ट्रक्चर यूज़ होगा, तो चलें देख लेते हैं। सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, फिर उसके बाद आएगा Keeps on, क्योंकि देखिए सब्जेक्ट के बाद कीप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रही है तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट के रूल्स लेगा, ठीक है। यानी अगर थर्ड पर्सन सिंगुलर होगा सेंटेंस में तो कीप के साथ एस लग जाएगा। थर्ड पर्सन सिंगुलर क्या होता है, ही, she, it और एनी सिंगुलर नेम। और अगर इसका नेगेटिव होगा तो डू और डज नॉट लगेगा। फिर उसके बाद आएगी वर्ब की I N G form plus object आ जाएगा। So let's see with the help of sentences.
First sentence is तुम हर वक्त खेलते रहते हो, तुम हर वक्त खेलते रहते हो, सेंटेंस बनेगा you always keep on playing, you always keep on playing. Always भी लगा सकते हैं हमेशा के लिए, हर वक्त के लिए, और एवरी टाइम का भी यूज़ कर सकते हैं। You always keep on playing. Next sentence, वो गाने सुनती रहती है, वो गाने सुनती रहती है, तो सेंटेंस बनेगा वो क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर, इसमें कीप में एस लग जाएगा, तो बोलेंगे she keeps on listening songs, she keeps on listening songs. ठीक, नेक्स्ट सेंटेंस इज वो तुमसे लड़ता रहता है, वो तुमसे लड़ता रहता है, तो सेंटेंस बनेगा वो भी क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर है, तो बोलेंगे he keeps on fighting with you, he keeps on fighting with you. Next sentence, इसको देखो ये सोता रहता है, इसको देखो ये सोता रहता है, तो सेंटेंस बनेगा see him he keeps on sleeping, see him he keeps on sleeping. So I hope आपको ये स्ट्रक्चर भी समझ में आया होगा। So this sentence is for you. कुत्ते भौंकते रहते हैं, कुत्ते भौंकते रहते हैं, भौंकने के लिए बार्क का यूज़ करते हैं। सेंटेंस को बनाकर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। हम इसके नेक्स्ट स्ट्रक्चर की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें हम इस तरह के सेंटेंसेस बनाएंगे कि वो बिरयानी बना लेती है, यानी, यानी कोई शख्स कोई काम कर लेता है, तो इसके लिए हम क्या सेंटेंस स्ट्रक्चर यूज़ करेंगे, बोलेंगे सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद आएगा is M R. M R में से कोई भी हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के हिसाब से लगेगा। आई होगा तो एम लग जाएगा, ही शी इट और कोई यानी सिंगुलर नेम होगा तो इज़ लगेगा, और अगर यू वी दे और कोई प्लूरल नेम होगा तो आर लग जाएगा। फिर उसके बाद आएगा एबल टू, एबल टू में कोई चेंजेस नहीं होंगे, एबल टू। फिर उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट आ जाएगा। So let's see with the help of sentences. वो बिरयानी बना लेती है तो सेंटेंस बनेगा she is able to cook biryani, she is able to cook biryani. Make भी लगा सकते हैं और कुक भी, ठीक है। बिरयानी बनाना यानी वो पका ही रही है। She is able to cook biryani, she क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इसलिए इसके साथ इज लगा। नेक्स्ट सेंटेंस इज मैं कार चला लेती हूँ, तो सेंटेंस बनेगा I am able to drive car, I am able to drive car. Next sentence, हम गाना गा लेते हैं, हम गाना गा लेते हैं, तो सेंटेंस बनेगा we are able to sing song, we are able to sing song. Next sentence is वो उसे मना लेता है, तो मना लेने के लिए कन्विंस का यूज़ करते हैं, तो बोलेंगे he is able to convince her, he is able to convince her. ठीक है, सो आई होप आपको ये स्ट्रक्चर भी समझ में आया होगा। So this sentence is for you. Fatima makeup कर लेती है, फातिमा मेकअप कर लेती है, मेकअप करने के लिए अप्लाई मेकअप का यूज़ करते हैं। सो इस सेंटेंस को बनाकर ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अभी वीडियो को पॉज कीजिए और लिखिए। हम इसके नेक्स्ट स्ट्रक्चर की तरफ बढ़ते हैं, जिससे हम इस तरह के सेंटेंसेस बनाएंगे जैसे वो सिगरेट पीता ही रहता है, यानी कोई काम वो करता ही रहता है, इस तरह का सेंस है। तो हम इसको सेंटेंस को किस तरह से बनाएंगे, कीप ऑन की मदद से ही बनाएंगे, बस एक फ्रेज हमारा लास्ट में जुड़ जाएगा ऑल द टाइम। ठीक है, सब्जेक्ट, फिर उसके बाद आएगा कीप ऑन, फिर वर्ब की I N G form plus object, ठीक है, फिर उसके बाद आ जाएगा all the time. So sentence is वो सिगरेट पीता ही रहता है, तो सेंटेंस बनेगा he keeps on smoking all the time, he keeps on smoking all the time. He क्योंकि थर्ड पर्सन सिंगुलर था इसलिए कीप के साथ एस लगा। नेक्स्ट सेंटेंस इज तुम टीवी देखते ही रहते हो, तुम टीवी देखते ही रहते हो, तो सेंटेंस बनेगा You keep on watching TV all the time. You keep on watching TV all the time. Do nothing but का भी हम इस फ्रेज का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि you do nothing but watching TV, इस तरह से बना सकते हैं उसको सेंटेंस को। तो वो भी यही सेंस देगा कि तुम टीवी देखते रहते हो या कोई काम करते रहते हो। नेक्स्ट सेंटेंस इज़ अलीज़ा हंसती ही रहती है, तो सेंटेंस बनेगा Aliza keeps on laughing all the time. Aliza keeps on laughing all the time. Next sentence is वो सोते ही रहते हैं। वो सोते ही रहते हैं, तो सेंटेंस बनेगा they keep on sleeping all the time. They keep on sleeping all the time. So I hope आपको ये स्ट्रक्चर समझ में आया होगा। So this sentence is for you. तुम खाते ही रहते हो, तुम खाते ही रहते हो, इस सेंटेंस को बनाकर ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अभी वीडियो को पॉज कीजिए और लिखिए। हम नेक्स्ट स्ट्रक्चर की तरफ बढ़ते हैं, जो कि इस वीडियो का लास्ट स्ट्रक्चर है, वो है जिसमें इस तरह के सेंटेंसेस बनाएंगे। वो सच बोलने वाली है, कोई काम होने ही वाला है या कोई काम कोई करने वाला है, उसके लिए हम क्या सेंटेंस स्ट्रक्चर यूज़ करते हैं, उसके लिए हम करते हैं about to का। तो इसका स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट, उसके बाद आएगा इज एम आर, फिर उसके बाद आएगा about to, about to के बाद आएगी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर आ जाएगा ऑब्जेक्ट। इज एम आर उसी हिसाब से लगेंगे जिस तरह से हमने पहले देखे। सो सेंटेंस इज़ वो सच बोलने वाली है, वो सच बोलने वाली है, तो सेंटेंस बनेगा she is about to speak truth. She is about to speak truth. ठीक है, इतना आसान सा। नेक्स्ट सेंटेंस इज़ फारूक जाने वाला है, फारूक जाने वाला है, तो सेंटेंस बनेगा Farooq is about to go. Farooq is about to go. Next sentence is हम खाना खाने वाले हैं, तो सेंटेंस बनेगा we are about to eat food. We are about to eat food. Next sentence is light जाने वाली है, तो लाइट जाने वाली है, लाइट के लिए हम लाइट का ही वर्ड यूज़ नहीं करते बल्कि पावर आउटेज यानी जाने वाली है ना, तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे power outage. Power outage is about to occur. Power outage is about to occur, light जाने वाली है। सो आई होप आपको ये स्ट्रक्चर समझ में आया होगा। So this sentence is for you. Drama आने वाला है, ड्रामा आने वाला है, सेंटेंस को बनाकर ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा ताकि मुझे पता चले कि आपको वीडियो समझ में आई कि नहीं आई। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you so much.